कि कैसी हैं आप आज रीड की हड़ी का आपरेशन का बार्माः देन है कैसा मैसुस हो रहा है कि आपरेशन का कराना चाहिए था कि नहीं कराना चाहिए था अच्छा तो इसलिए लेट होते गए इसलिए लेट होते गए तो आप यह अब क्या बोलते हो बाकी लोगों को जैसे रीड की हट्डी के अपरेशन से लोग डरते हैं तो आपको काफी फाइदा हुआ है अपको करा नहीं है अपरेशन कराने चाहिए के फाइदा होगा फाइदा होता है मतलब जो डरने की जुरुवत नहीं है लोगों को क्योंकि पबलिक डरती है ना कि रीड की हट्डी का अपरेशन हो गया तो लगवा लग जाएगा फिर पलंग से उठ नहीं पाएंगे लेकिन अब आपरेशन वी बात बहुत अच्छा हो गया खुब चल फिर पा रहे हैं अच्छे से चलो बहुत अच्छी और बजन कितना है आपका अच्छी किलो था तो चलो अब बजन कम करना है ज्यादा बजन से रीड की हट्डी में लोड आता है और नीचे नहीं बैठना है जमीन पे ज्यादा नहीं बैठना है नहीं तो क्या है कि पूरे बजन को उठाना पड़ेगा तो कमर को लोड पड़ेगा तो यह साध्वानी आपरेशन के कितने बाद छुटी दी तीन दिल बाद फिर आप घर में लेटना नहीं पड़ा हराम से चलते फिरते रहे तो यह आज कल जो टेकनिक इस्तिमाल की आती है उससे पेशेंट को लंबे से में तक लेटना नहीं पड़ता है तो घर भी अपने से पैदल चलते हुए चले गए तो अपने घर जो है पैदल चलते हुए चालो बहुत बढ़ी आपकी हिम्मत भी है हिम्मत होना चाहिए कोई सभी आपरेशन चुबी सभी सभी लोग अपरेशन होगे आप कितने भी किलोमेटर आप अराम से चल सकते हैंगे आच्छा अच्छा बारेशन होगे आप कितने भी किलोमेटर आप सभ करे सांग हो गए आच्छा आप बहुत बढ़ी है भाइख बहुत बढ़ी करेस्थे पासन हो गये और में आच्मरल ऊनक, बष exists रिक आप